Union Public Service Commission UPSC ने सिविल सर्विस एग्ज़ाम 2019 का फाइनल रिजल्ट घोषित कर दिया है और इस रिजल्ट में प्रोविजनल लिस्ट भी जारी कर दी गई है। यूपीएससी ने सितंबर 2019 में सिविल सर्विस एग्ज़ाम की लिखित परीक्षा ली थी और इस एग्ज़ाम में इंदौर के प्रदीप सिंह ने देश में 26वीं रैंक प्राप्त की है। मध्य प्रदेश में वो पहले नंबर पर है। वहीं गरोठ के पूर्व नगर परिषद अध्यक्ष राजेश चौधरी के पुत्र अभिनव चौधरी ने ये परीक्षा पास कर ली है। अभिनव के देश में दो रैंक बनी है। परीक्षा में कुल आठ सौ उनतीस उम्मीदवारों को सिलेक्ट किया है, जिसमें 304 उम्मीदवार जनरल कैटेगरी से, अठहत्तर आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग, दो सौ इक्यावन अन्य पिछड़ा वर्ग, एक सौ उनतीस एस सी और उनसठ एस टी कैटेगरी से हैं। छब्बीसवीं रैंक हासिल करने वाले प्रदीप सिंह बिहार के गोपालगंज के रहने वाले हैं। वर्तमान में उनका परिवार मध्य प्रदेश के इंदौर में रहता है। प्रदीप जब पाँच साल के थे तब उनका परिवार गोपालगंज से इंदौर आकर रहने लगा था। उनके पिता पेट्रोल पंप पर काम करते हैं। इनकी आर्थिक स्थिति बहुत ही नाजुक है। इसके बावजूद भी प्रदीप ने अपनी मेहनत और लगन से ये सफलता हासिल की है। प्रदीप बचपन से ही होनहार थे। इन्होंने दसवीं और बारहवीं में इक्यासी प्रतिशत अंक प्राप्त किए। इसके बाद आईपीएस डीएवीवी से, इसके बाद आईआईपीएस डीएवीवी इंदौर से उन्होंने कॉमर्स में ग्रेजुएशन किया। प्रदीप सिंह अपनी सफलता पर युवाओं को संदेश देते हैं कि किसी के दबाव में आकर ये परीक्षा पास नहीं की जा सकती। खुद को मन लगाकर मेहनत करनी होती है। आपको बता दें कि इस बार IAS बने सिंह पिछली बार भी ऑल इंडिया 93 रैंक लाने में सफल रहे थे। फिलहाल वो इनकम टैक्स असिस्टेंट कमिश्नर के तौर पर सेवाएं दे रहे हैं। यूपीएससी ने सितंबर 2019 में सिविल सर्विस की लिखित परीक्षा ली थी, जिसमें कई उम्मीदवारों ने भाग लिया था और इसमें इंदौर के प्रदीप ने अपना नाम रोशन किया है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।